हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निशा। लंबे समय तक हम प्याज को कैसे स्टोर कर सकते हैं तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूं। तो फ्रेंड्स, ये जो दिख रहा है ये है अनियन पाउडर। इसे मैंने बहुत ही ईज़िली घर में ही तैयार किया है। तो फ्रेंड्स, मेरे पास बहुत सारी प्याज इकट्ठा हो गई थी इस तरीके से आप देख सकते हैं ये जमनी भी स्टार्ट हो गई है। तो मैंने सोचा अब इसका मैं क्या करूँ, तो मैंने एक ट्रिक लगाई और सारी प्याज को इस तरीके से छील दिया, छिलका इसका हटा दिया है। और इसे हम बिल्कुल पानी से नहीं धुलेंगे, बस छिलका हटा देंगे और स्लाइसेस में कट कर देते हैं। जिस तरीके से हम सब्जी वगैरह के लिए काटते हैं उसी तरीके से हम इसे काट लेते हैं, बिल्कुल इस तरीके से। पतले पतले पीसेस काटना है, आप देख सकते हैं। हमने सारी प्याज को कट करके तैयार कर लिया। ये लगभग एक से डेढ़ किलो के करीब प्याज थी, इसे मैंने कट कर लिया है स्लाइसेस में और दो थाली में हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे, पतला पतला फैला देते हैं। और इसे हम तीन से चार दिन धूप में इसी तरीके से रखते रहेंगे तो ये बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाएगी। तो तीन से चार दिन के बाद आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से सूख चुकी है, ड्राई हो चुकी है। अब हम इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लेते हैं। एक ग्राइंडिंग जार ले लेते हैं और सारे सूखे हुए प्याज को हम ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र करेंगे और ग्राइंड कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही परफेक्ट हमारा ये अनियन पाउडर बनकर तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इस अनियन पाउडर को हम एक एयर टाइट कंटेनर में डाल देंगे और स्टोर करके रख देते हैं। जब भी हमें कोई जल्दबाजी है और ग्रेवी बनाना है, जैसे कि हम छोले बनाते हैं या पनीर वगैरह बनाते हैं, तो हमें अनियन ग्रेवी की ज़रूरत होती है, अनियन पेस्ट की ज़रूरत होती है, उसकी जगह हम इस पाउडर को यूज़ कर सकते हैं। इसे भी हमने अनियन के साथ ही तैयार किया है। तो ये काम आपका बहुत ही आसान कर देगा ये पाउडर। तो आप भी इस तरीके से यूज़ करिए। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई होगी तो please like my video and subscribe to my channel. Thank you so much.